तो दोस्तों, अगर आप लोग भी Swiggy से ऑर्डर करते हैं तो आप लोगों को अब दो रुपए के एक्स्ट्रा charges देने पड़ सकते हैं, क्योंकि Swiggy ने पर ऑर्डर पे चाहे वो सौ रुपये का सामान हो, पचास रुपये का सामान हो, आप लोगों से दो रुपये का एक्स्ट्रा चार्ज लेने वाली है। अब दोस्तों, आप लोग सोच रहे होंगे कि दो रुपये तो काफ़ी कम अमाउंट है, क्या ही फ़र्क पड़ता है, चलो हम दे देंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बट दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि Swiggy दो रुपये बढ़ाने की वजह से अपना रेवेन्यू तीस से चालीस लाख रुपये बढ़ा लेगा, क्योंकि पर डे उसके एप्लीकेशन से लगभग पंद्रह से बीस लाख यूजर्स ऑर्डर करते हैं, यानी कि वो ऑर्डर रिसीव करता है। तो आप लोग अंदाजा लगा सकते हो कि ये मिनिमम एवरेज ऑर्डर है, बाकी इसके ऊपर भी पीक सीजन में और अच्छे ऑर्डर रिसीव होने पे इनकी रेवेन्यू और बढ़ेंगे। तो दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं आखिर Merit और demerit क्या है इनके दो रुपए, मात्र दो रुपए बढ़ाने से। देखिए दोस्तों, Merit की बात करें तो कंपनी का रेवेन्यू ऑब्वियसली बढ़ जाएगा। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि इनका डेली रेवेन्यू तीस से चालीस लाख रुपए बढ़ जाएगा। आप महीने का अंदाजा लगा सकते हैं और इससे ज़्यादा ही होगा, क्योंकि ये एवरेज है जो इनको ऑर्डर रिसीव होते हैं। दूसरी चीज़ दोस्तों कि दो रुपये बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, बट अगर हम बात करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे फ़ायदा है। कस्टमर्स की बात करें तो दो रुपये आप लोगों से डिलीवरी charges के रूप में या फिर इसको मेंटेनेंस के charges के रूप में जो बोल करके वसूल रहा है, उसमें ये एक चीज़ हो सकती है कि आप लोगों को जो एक्स्ट्रा डिस्काउंट्स मिलते हैं वो डिस्काउंट्स बरकरार रह सकते हैं और साथ ही आप लोगों को और एक्स्ट्रा यहाँ पर डिस्काउंट्स मिल सकते हैं। क्योंकि देखिए, जब भी कोई दुकानदार होता है Swiggy के साथ रजिस्टर कराता है तो उसके साथ एक डील करता है कि हम आप लोगों को अपना फूड, अपनी मेन्यू की दे रहे हैं, हम आपको इतने में देंगे। अब Swiggy उसके ऊपर अपने charges, अपना सब कुछ मिला करके रख करके सारी प्राइजेस लिस्ट करता है। उसमें आप लोगों ने कई बार देखा होगा और कई बार आप लोगों ने ये भी zomato के बारे में सुना होगा कि हमने जाकर के दुकान पे देखा, रेस्टोरेंट में देखा, तो वहाँ पे जो प्राइजेस थी वो कम थी, वहीं पे अगर zomato से हम लोग ऑर्डर करते हैं तो लगभग दो गुना पड़ रहा है। तो यही कारण होता है दोस्तों कि आप लोगों को दो गुना पड़ जाता है, जिसमें आप लोगों के जीएसटी वगैरह सब कुछ इंक्लूड होते हैं। तो दोस्तों, Swiggy अगर इस चीज़ को देखता है, क्योंकि वो एक्स्ट्रा रेवेन्यू तीस से चालीस लाख रुपए जनरेट कर रहा है, तो वो आप लोगों के सामने अलग से कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट्स ला सकता है, जिससे कि वो अदर कॉम्पिटिटर साइट से या फिर एप्लीकेशन से जो इस तरह की सुविधाएं उपलब्ध कराती हैं उनसे बेहतर आप लोगों को ऑफर ला करके दे सकता है। वहीं पे अगर हम demerit की बात करें दोस्तों, दो रुपये हमारे लिए बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, बट अगर आप लोग इसको डेली पे देखते हो, जिनको लगता है कि भैया अभी भी Swiggy या फिर ऑनलाइन फूड ऑर्डर करना बड़ा महंगा हो रहा है, फिर भी अगर आप दो रुपये बढ़ा देते हो तो फिर आप लोग यहाँ पे सोचते हो कि नहीं, मैं यहाँ से ऑर्डर नहीं करूँगा। और कई बार दोस्तों लोगों को दो रुपये से फ़र्क नहीं पड़ता है, फ़र्क पड़ता है कि आपने दो रुपये बढ़ाया क्यों, ठीक है, ये एक्स्ट्रा हमारे ऊपर लूट है। तो ये एक माइंड परसेप्शन इंडियन कंज्यूमर्स का है और किसी भी कंज्यूमर का है दोस्तों, मेरा भी है, आपका भी हो सकता है। दोस्तों, अगली चीज़ जो demerit में आ सकती है वो ये है कि अगर कंपनी केवल और केवल अपने प्रॉफिट पे फोकस्ड रहेगी और कस्टमर्स का ध्यान नहीं रहेगी, क्योंकि इनको तीस से चालीस लाख रुपए का एक्स्ट्रा रेवेन्यू जनरेट होगा और उसको कहीं ना कहीं कस्टमर को किसी तरीके से रिटर्न नहीं करेगी, इवन आधा परसेंटेज भी रिटर्न करे तो वहाँ पे कस्टमर्स और ज़्यादा लॉयल हो सकते हैं, क्योंकि उनको एक्स्ट्रा डिस्काउंट्स मिलेंगे सेम जगह से ऑर्डर करने पे।
अब दोस्तों मैं कंक्लूड करूं इन सब चीज़ों को, देखिए Demerit Merit दोनों है, क्योंकि कंपनीज अपने रेवेन्यू को इंक्रीज करने के लिए कार कंपनीज भी करती हैं, food delivery कंपनीज भी करती हैं, हर एक कंपनीज इस तरीके के रेवेन्यू इंक्रीजिंग मॉडल को लेकर के आती हैं। आप लोगों का क्या मानना है, आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। बाकी मुझे लगता है कि you know अगर कंपनी कस्टमर्स का ध्यान रखती है तो गुड है, अगर कंपनी कस्टमर का ध्यान नहीं रखती है तो आप लोगों के सामने दूसरे ऑप्शंस भी है। आप लोग अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखें। बाकी इस वीडियो में इतना ही है। इस तरह की वीडियोस के लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो, तो वीडियो आप लोगों तक आती रहेंगी और बेल आइकन को क्लिक करते हैं तो उनकी नोटिफिकेशन आ सकेगी। वीडियो को दूसरों तक शेयर कीजिए और उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू लेने की कोशिश कीजिए। बाकी दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।